नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। तीन अक्टूबर से शारदीय नवरात्र की शुरुआत हो रही है और इस बार माता रानी पालकी पर सवार होकर अपने घर पधार रही हैं। तो ऐसे में नवरात्र की शुरुआत शुभ ग्रह नक्षत्रों में हो रहा है। इस बार शारदीय नवरात्र से लेकर चैत्र नवरात्र तक करीब जो पाँच से छः महीने का वक्त है, माता रानी की कृपा कुछ राशियों के ऊपर बरसने जा रही है। तो आज हम सभी राशियों के बारे में बात करेंगे कि इस नवरात्र में किस राशि को क्या उपहार स्वरूप मिलने वाला है माता रानी से। तो शारदीय नवरात्र से लेकर आने वाले यानी कि साल 2025 के चैत्र नवरात्र तक का वक्त। तो सबसे पहले तो शुरुआत करते हैं, इस बार माता रानी पालकी पर आ रही हैं और जब जब बृहस्पतिवार या शुक्रवार का दिन से नवरात्र का प्रारंभ होता है तो माता रानी पालकी पर सवार होकर आती हैं और ये बहुत ही शुभ संकेत है। तो आने वाले छः महीने धन धान्य से भरा रहेगा, सुख समृद्धि आती रहेगी, शांति सुकून होगा, शुभ संकेत मिलेंगे, क्योंकि माता रानी का वाहन बहुत शुभ होता है। तो इस बार पालकी से आएंगी तो आप सभी राशियों के ऊपर इसका प्रभाव जरूर पड़ेगा। बृहस्पतिवार के दिन से इस बार की शारदीय नवरात्र की शुरुआत होने जा रही है, जो बहुत शुभ है, शुभ फलों में वृद्धि करेगा। साथ ही अगर हम ग्रह नक्षत्र की बात करें तो सबसे पहले तो इस नवरात्र से लेकर चैत्र नवरात्र तक के मध्य बड़े बड़े ग्रहों की स्थिति क्या होगी। देखिए, सबसे पहले तो अभी वर्तमान में कुंभ राशि में शनिदेव वक्री अवस्था में हैं और 29 मार्च 2025 को वो चेंज हो जाएंगे। इसके बाद राहु केतु की बात करें तो देखिए, राहु अभी मीन राशि में चल रहे हैं, केतु कन्या राशि में। और दूसरे बड़े ग्रह की बात करें जैसे देवगुरु बृहस्पति हैं जो देव वृषभ राशि में रहेंगे और मई में वो राशि परिवर्तन करेंगे। इसके पहले ही चैत्र मास की नवरात्र चली आएगी। तो बड़े ग्रहों की स्थिति और बाकी ग्रह अपने स्वभाव के अनुसार हर महीने चेंज होते हैं, होते रहेंगे। तो अगले छः महीने तक बारह राशियों पर क्या प्रभाव होगा, दो शब्दों में हम जान लेते हैं और आप सभी राशियों को क्या सावधानियां रखनी चाहिए ये भी हम जानेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं मेष राशि की। तो आने वाले जो छः महीने का वक्त है, ये बहुत ज़्यादा आपके लिए महत्वपूर्ण है, क्योंकि 29 मार्च से आपके ऊपर साढ़े साती लग जाएगी और जो भी आपके अधूरे कार्य हैं उसको पूरा करें, जो भी आपके बहुत ज़रूरी कार्य हैं उसको पूरा करें, निपटा लें, आपको लाभ मिलेगा। और ये जो पाँच छः महीने का वक्त है, थोड़ा अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखिएगा और इस दौरान चैत्र नवरात्र तक मंगल नीच के रहेंगे, इसलिए आपको अपने स्वास्थ्य का बहुत ध्यान रखना है, क्रोध बिल्कुल भी ना करें और धन के मामलों में आप लकी रहेंगे। वैवाहिक जीवन में थोड़ा सा तालमेल बनाए रखें, क्योंकि थोड़ा सा यहाँ पर उतार चढ़ाव नजर आ रहा है, ध्यान रखिएगा। वृषभ राशि, वृषभ राशि के लिए ये समय बहुत अच्छा है। अगर आप अविवाहित हैं, विवाह के योग बनेंगे, धन प्राप्ति के योग बनेंगे, आपका व्यापार बढ़िया चलेगा, समाज में मान प्रतिष्ठा बढ़ेगा, जीवन में सुख साधन बढ़ते दिखेंगे। खासकर जो विद्यार्थी हैं उनके लिए वक्त अच्छा है, पढ़ाई पर खूब मेहनत करें, ध्यान दें और समय का फायदा आपको उठाना चाहिए। तो इस नवरात्र से आने वाले नवरात्र तक का वक्त आपके लिए बढ़िया है, माता रानी आप पर प्रसन्न है। अब बात करते हैं मिथुन राशि की। मिथुन राशि वालों, आपके लिए थोड़ी सी परेशानियाँ दिख रही हैं। हालाँकि आपके तमाम रुके हुए कार्य बनेंगे। अगले छः महीने तक धन का निवास निवेश लेकिन कहीं भी मत कीजिएगा और अगर करना चाहते हैं तो बहुत सोच समझ कर करें। किसी को धन उधार मत दीजिएगा। लॉटरी जुआ सट्टा से दूर रहें तो बहुत अच्छा है। हालाँकि जो व्यापारी भाई हैं, मेहनत से लाभ जरूर मिलेगा और जो लोग जॉब करते हैं, अगर आप अपनी जॉब को चेंज करना चाहते हैं तो आपके लिए वक्त अच्छा है। नए काम की शुरुआत करना चाहते हैं तो अभी रुक जाइए, चैत्र माह के नवरात्र के बाद कीजिएगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा आपके लिए। कर्क राशि, कर्क राशि वालों, आपके लिए आपके ऊपर शनिदेव की ढैया चल रही है। स्वास्थ्य के मामलों में मिला जुला हुआ रहेगा, अपना खूब ख्याल रखें। काम कारोबार के लिए हालाँकि ठीक है, जीवन साथी को उनके क्षेत्र में तरक्की मिलेगी, विदेशी जमीन से लाभ के योग बनेंगे। नए काम की शुरुआत करना चाहते हैं तो अभी रुक जाइए, क्योंकि मंगल की दृष्टि शनि के ऊपर होगी तो थोड़ा सा ये वक्त बढ़िया नहीं है। वाहन खुद से चलाते हैं तो सावधानी से चलाइएगा। जो व्यापारी भाई हैं उनके लिए ठीक है और इस समय धन के मामलों में बड़ा टेंशन नहीं है, कहीं ना कहीं से धन आता रहेगा, धन के बिना कोई काम नहीं अटकेगा। सिंह राशि, देखिए ये जो वक्त है आपके लिए उत्तम रहेगा। धन प्राप्ति के योग बनेंगे, काम कारोबार के मामलों में बढ़िया है, लंबी दूरी की यात्रा के योग है, विदेशी जमीन से लाभ होगा, लेकिन थोड़ा खर्चा बढ़ा रहेगा पर सुख सुविधाओं पर। माँ के स्वास्थ्य का ध्यान रखिएगा। ननिहाल पक्ष से तालमेल आपका इस पीरियड में अच्छा रहेगा। अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखें। क्रोध तो बिल्कुल भी ना करें, थोड़ी सी क्रोध की अधिकता यहाँ पर दिख रही है और कभी-कभी आपको लगेगा कि भाग एकदम साथ नहीं दे रहा, लेकिन धीरे-धीरे स्थिति आपकी आपके बढ़िया होते चले जाएंगे। तो ओवरऑल आपके लिए एवरेज रहेगा अगले छः महीने का वक्त। अब बात करते हैं कन्या राशि की। ये जो छः महीने का वक्त है, धन प्राप्ति के योग बनेंगे, मेहनत से लाभ मिलेगा, जो कार्य आपके रुके हुए थे वो पूर्ण होंगे, मान प्रतिष्ठा बढ़ेगी, वैवाहिक जीवन की स्थितियां बढ़िया होंगी और इसमें लाभ प्राप्ति के योग बढ़ेंगे। खासकर सामाजिक जीवन में मान प्रतिष्ठा सम्मान बढ़ता भी आपका नजर आएगा, तो आपके लिए समय अनुकूल रहेगा। तो माता रानी की कृपा बरसेगी। अब बात करते हैं तुला राशि की। देखिए तुला राशि वालों, ये वक्त आपके लिए मिला जुला रहेगा। स्वास्थ्य के मामलों में लापरवाही मत कीजिएगा। आपके कार्य क्षेत्र में थोड़ा सा उथल पुथल रह सकता है। आप अपने ऑफिस में बॉस के साथ तालमेल बैठा बैठा कर चले, नहीं तो आपके बारे में कुछ गलत फहमियां पनप सकती है। जो शत्रु हैं आपके खिलाफ षड्यंत्र रच सकते हैं, तो जरा संभल कर रहें, किसी पर भरोसा ज़्यादा ना करें और आपकी छवि को भी नुकसान पहुंचाने के आपके दुश्मन कोशिश करेंगे। हालांकि ट्रांसफ़र के भी योग हैं। धन के मामलों में किसी को उधार ना दें, निवेश करने से बचें और अपने जीवन साथी के स्वास्थ्य का या अपने वाइफ का या हस्बैंड का स्वास्थ्य का ध्यान रखें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा आपके लिए। अब बात करते हैं वृश्चिक राशि की। देखिए वृश्चिक राशि वालों, स्वास्थ्य के मामलों में अगला छः महीना वैसे आपके ऊपर शनिदेव की ढैया चल रही है, मिला जुला हुआ रहेगा। मंगल नीच के रहेंगे, तो इसमें स्वास्थ्य का भी ध्यान रखना है, नहीं तो स्वास्थ्य की मुश्किलें बढ़ेंगी। धर्म कार्य की तरफ आपका रुचि रहेगा, पूजा पाठ करने करेंगे। और यहाँ पर देखिए, आप कोई बड़ी डील अगर आप करना चाह रहे हैं, कोई किसी भी तरह का, सोच समझ कर कीजिए, क्योंकि आपके राशि के स्वामी नीच के हैं, तो आपको कहीं पैसा लगाना है तो बहुत संभल कर लगाइएगा और जल्दबाजी में कोई भी निर्णय मत लीजिएगा, नहीं तो आप मुश्किल में पड़ जाइएगा, याद रखिए। अब बात करते हैं धनु राशि की। देखिए आप स्वास्थ्य के मामलों में थोड़ा सा अपना ख्याल बनाए रखें, लापरवाही सही नहीं है, क्योंकि आपके राशि के स्वामी जो गुरु हैं वो अष्टम में, अब यहाँ पर राहु केतु की स्थिति भी यहाँ थोड़ा स्ट्रगल आपको करवा सकती है, यानी मेहनत ज़्यादा करवाएगा तब जाकर लाभ होगा, मेहनत करेंगे तभी सुख मिलेगा। लव लाइफ के मामलों में एवरेज रहेगा, बहुत अच्छा नहीं दिखता। और वैवाहिक जीवन में स्थिति हालांकि आपकी बढ़िया होती चली जाएंगी, धीरे धीरे चीज़ें बदलनी शुरू हुई हैं, आपके पक्ष में आ रही है, तो कहीं ना कहीं से अभी थोड़ा सा इंतज़ार करना चाहिए, संभल संभल कर आगे बढ़ना चाहिए। बदलाव तो होगा पर धीरे धीरे, इस बात को याद रखें। अब बात करते हैं मकर राशि की। मकर राशि वालों, शनिदेव की साढ़े साती उतरती हुई अवस्था में चल रही है।
और अगले जो छः महीने का वक्त है, सुख सौभाग्य आपका बढ़ने जा रहा है। काम कारोबार के मामलों में बेहतर करेंगे, धन प्राप्ति के योग बनेंगे। अगर आप व्यापारी भाई हैं तो आपके व्यापार में स्थिरता आएगी। पार्टनरशिप में काम करते हैं तो संभल कर धोखा मिल सकता है और कोई भी नई पार्टनरशिप में मत जाइएगा, आपके लिए सही नहीं रहेगा। जीवन साथी के स्वास्थ्य का ध्यान रखें, क्योंकि यहाँ पर मंगल मांगलिक दोष बनाकर भी बैठे हैं। ऐसे में रिश्तों को संभालें, किसी भी तरह का विवाद से दूर रहें तो उत्तम रहेगा। कुंभ राशि, आपके लिए इस समय थोड़ा सा परिवर्तन लेकर आ रहा है, सकारात्मक परिवर्तन। चीज़ें धीरे धीरे स्थिर हो रही है, आपके पक्ष में आएगी, काम कारोबार के मामलों में सफलता मिलेगी, मान प्रतिष्ठा समाज में बढ़ेगा। लेकिन स्वास्थ्य के मामलों में थोड़ा सा संभल कर रहें, अपना खूब ख्याल रखें और कहीं कोई डील करने जा रहे हों तो अभी 29 मार्च तक शनिदेव आपके ही राशि में है, तो आप डील करने के पहले बहुत संभल कर आगे बढ़िएगा, नहीं तो यहाँ पर आपको धोखा हो सकता है या लॉस हो सकता है। क्रोध से भी बचिए, आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। मीन राशि, देखिए आपके लिए अगले छः महीने का वक्त मिला जुला रहेगा, क्योंकि देवगुरु की स्थिति जो आपके राशि के स्वामी है बहुत अच्छा नहीं दिखता। लग्न में राहु बैठे हैं, शनि की साढ़े साती चल रही है, बारहवें घर में शनि है, बहुत खर्चा रहेगा और इसमें इनकम हालांकि ठीक ठाक रहेगी, लेकिन पहले से आगे बढ़ सकते हैं, लेकिन मेहनत करना होगा। रास्ते नज़र आएंगे, प्लानिंग करके आगे बढ़ें, भावनाओं पर कंट्रोल रखें, जल्दबाजी में निर्णय ना लें और पार्टनरशिप में कोई भी कार्य भूल कर भी मत कीजिएगा। जीवन साथी के साथ रिश्तों को बेहतर बनाए रखें और चीज़ों पर ध्यान रखकर चलना होगा, नहीं तो बड़ी परेशानी में फंस जाइएगा। तो नवरात्र के समय में माता रानी की आराधना करते रहें। हम आपसे विदा लेंगे। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक।